नमस्कार किसान भाइयों, आज की वीडियो में आपको ट्रैप लगाने के बारे में जानकारी दूंगा। जो फसल है मेरे पीछे आप देख सकते हैं, कपास की फसल है और कपास के अंदर हमने ट्रैप लगाया है। गुलाबी सुंडी का पिछले साल बहुत ज़्यादा नुकसान रहा है। जो 10 क्विंटल तक पैदावार हो जाती थी वो घट के एक क्विंटल पे आ गई थी पर एकड़ के हिसाब से, और भाव था वो छः सात हज़ार रुपये के आसपास था। बहुत बड़ा नुकसान किसानों को हुआ था। और आज के दिन की बात करें तो बाज़ार में कपास के भाव तेरह हज़ार से भी ज़्यादा हैं प्रति क्विंटल के हिसाब से। अगर वही पैदावार 10 क्विंटल हमें मिल जाए तो आप हिसाब लगा सकते हैं कि कितना बड़ा मुनाफा किसानों को इस साल मिलने वाला है। अगर आज के हिसाब से देखें तो अगर हम ये ट्रैप लगा देंगे तो हमारी लाखों की फसल बचेगी और खर्चा हमारा मुश्किल से हज़ार रुपये आएगा पर एकड़ के हिसाब से। एक एकड़ के अंदर हमें लगभग 10 ट्रैप लगाने होते हैं और वो 10 ट्रैप हमारी लाखों की फसल बचा सकते हैं। गायजैन डॉट कॉम से मैंने अपने ट्रैप मंगाए हैं। एक एकड़ के लिए मैंने मंगाए हैं 10 ट्रैप। लूर की वैलिडिटी होती है 60 दिन तक। एक बार हमें तरीके से इसको अपने खेत में इंस्टॉल कर देते हैं तो ये 60 दिन तक हमारे खेत की सुरक्षा करता रहेगा। जितनी भी मक्खियाँ होती हैं जिनसे गुलाबी सुंडी पैदा होती है वो सब मक्खियाँ या वो सब तितलियाँ इस ट्रैप के अंदर घुस जाएंगी और वो अपने जो भी अंडे हैं वो नहीं दे पाएंगी, तो उससे गुलाबी सुंडी पैदा ही नहीं होगी। पर वो नहीं होगी तो हमारी फसल में है वो नुकसान बचेगा और पैदावार हमारी बढ़ेगी। इसका सही लगाने का तरीका है या सही लगाने का वो टाइम है उसके बारे में आप बात करते हैं। ये पौधा आप देख सकते हैं, मैक्सिमम ये एक फीट का पौधा है और इसके ऊपर फ्लावरिंग स्टार्ट हो गई है। सबसे सही टाइम यही है, जब भी फ्लावर होते हैं उसी टाइम पे वो मक्खियाँ अपना जो अंडे हैं फ्लावर के अंदर दे देती हैं और वहीं से गुलाबी सुंडी पैदा हो जाती है। तो इस स्टेज से पे आते ही हमें अपने खेत में ट्रैप इंस्टॉल कर देने हैं। शुरुआत में आप चार ट्रैप लगाओ खेत के चारों कोनों पे, वो हमारी एक चौकीदार बन जाएंगे। जब भी हमें डेली चेक करते रहो, चार से छः मक्खियाँ उसके अंदर घुसने लग जाएं तब आप समझ लो कि नुकसान शुरू हो गया है और अब ट्रैप्स की संख्या बढ़ानी होगी हमें। तो सही लगाने का तरीका ये है, एक कोई भी मजबूत लकड़ लो जिसकी हाइट पाँच से छः फीट की हो, एक फीट उसको ज़मीन में गाड़ दो ताकि वो मजबूती से खड़ा रहे। और जो भी फसल है हमारी जितनी भी वो ऊंची है उससे मैक्सिमम छः से आठ इंच की ऊंचाई पे उसको बांध दो इस ट्रैप को, जैसे कि यहाँ पे मैंने बांधा हुआ है। इसके ऊपर एक जगह सांचा दिया होता है भाई, उसको हमें लकड़ी के सहारे बांधना होता है। और इसके अंदर एक ये जो पन्नी होती है इसके अंदर एक पाउडर होता है जिससे कि मक्खियों को स्मेल भी आती है और उसके अंदर वो घुस के जल्दी मर भी जाती हैं। तो जैसे पन्नी है वो हमने नीचे से भी बांध दी है ताकि मक्खियां हैं वो इसके अंदर फंसी रहें, नीचे ना गिरें वो। और ऊपर से इसका एक ढक्कन होता है, उसके अंदर लूर लगाया जाता है। लूर लगाते टाइम हमें ये ध्यान रखना है कि सबसे पहले लूर को है कांची से काट लो।
ऊपर से, और उसको बिना छुए या तो अपने हाथ में ग्लव्स होने चाहिए या फिर कोई पन्नी वगैरह ले लो, उसको निकालो, डायरेक्ट हाथ से टच नहीं करना है। उस जो ये ढक्कन है, जो जगह दे रखी है उसके अंदर उस लूर को लगा दो, होल्ड कर दो और फिर ये पूरे ट्रैप को तरीके से इंस्टॉल कर दो जैसे मैंने बताया है। तो ये एक बार इंस्टॉल होने के बाद 60 दिन तक हमारे खेत में काम करता रहेगा। इसके साथ साथ हमें कुछ बातों का ध्यान और भी रखना है। सबसे पहले तो यही है कि छूना नहीं है उसको, और डेली की डेली हमें ये खाली करना है। अगर हमने इस डेली खाली नहीं किया तो इसके अंदर जो भी तितलियाँ आएंगी, मरने के बाद उनमें से स्मेल पैदा होगी और वो एक कुत्ते या फिर जो भी मांसाहारी जीव हैं उनको लगेगा कि यहाँ पे तो मांस रखा है, मीट रखा है, और वो इस पन्नी को फाड़ देंगे और पूरा ट्रैप हमारा बेकार हो जाएगा। तो सबसे पहले यही ध्यान रखना है कि हमें डेली की डेली उसको खाली करना है। और कोई भी हम स्प्रे वगैरह की पहली बात तो हमें ज़रूरत ही नहीं है कि हमें ज़रूरत पड़ेगी स्प्रे वगैरह करने की। फिर भी कोई आप जैसे खाद वगैरह की, एनपीके की कोई स्प्रे कर रहे हैं तो डायरेक्ट इसके ऊपर ना गिरे वो। अगर डायरेक्ट गिरेगी तो कोई ना कोई स्मेल छोड़ेगी और इससे जो तितलियां हैं वो इसकी ओर कम अट्रैक्ट होंगी। अगर आपका काम भाई दस ट्रैप से ना चले, आपको लगे कि यार मक्खियों का बहुत ज़्यादा इसमें ये प्रभाव पड़ा हुआ है और डेली की 10-20 मक्खियां हैं वो इसके अंदर घुस रही हैं, तो आप ट्रैप की संख्या बढ़ा दो, 10 से 5-7 और ले आओ आप, 15-20 ट्रैप आप अपने खेत में लगा दो, उससे 80% तक कवर मिल जाएगा आपको अपनी फसल से। अब बारी आती है कि ये काम कैसे करता है, तो इसके बारे में आपको बताना चाहूँगा। नर और मादा का जब मेल होता है तो उससे जनसंख्या बढ़ती है, इनकी फैमिली बढ़ती है और हमारी फसल में नुकसान करती हैं। तो जितनी भी नर तितलियाँ होंगी सब की सब इसकी तरफ अट्रैक्ट होंगी, क्योंकि ये लूर होता है, इसके अंदर मादा की स्मेल होती है। सारे नर इसके अंदर आ जाते हैं जितने भी हमारे खेत में होते हैं, मादाएं बाहर रह जाती हैं तो उनका मेल नहीं होता है, तो जनसंख्या नहीं बढ़ती है, इससे काफ़ी कंट्रोल मिल जाता है। और ये कंट्रोल हमें 60 दिन तक लगातार मिलता रहेगा। अगर जो बातें मैंने बताई उनका आप ध्यान रखोगे तो बिल्कुल प्रॉपर तरीके से 60 दिन तक ये अपना काम करती रहेंगी। इसके अलावा और भी कंपनियां हैं, उनके बारे में मुझे पता नहीं, लेकिन जो ये गाइजन कंपनी है ऑर्गेनिक पे काम करती है। बहुत सारे और भी प्रोडक्ट हैं इनके, मैंने अपने खेत में इस्तेमाल करके देखे हैं। पिछले साल ये ट्रैप मैंने लगाए थे, इन्होंने बहुत अच्छे तरीके से काम किया था। और तरबूज की फसल थी, मैंने उसमें भी लगाए थे, जब फ्लावरिंग स्टार्ट हो गई थी तब लगाए थे और वो लास्ट तक बिल्कुल अच्छे से काम कर रहे थे। मैं पूरे खेत में बताऊं तो मुश्किल से 10 फ्रूट मुझे मिले थे जिनके ऊपर इस तरह के भी नुकसान मिला था, फल मक्खी का या फिर जो ये अपनी होती है मेलोन फ्लाई का। तो बिल्कुल अच्छे तरीके से काम करते हैं इस कंपनी की, मैं बिल्कुल गारंटी के साथ आपको बोल सकता हूँ। अगर आप इस कंपनी के प्रोडक्ट लेना चाहते हैं बेझिझक ले सकते हैं। कपास की फसल लगा रखी है तो कम से कम जो है कि अपने पेस्टिसाइड का इस्तेमाल करें, ये ट्रैप ज़रूर लगाएं।
और ट्रैप लगाने का फ़ायदा ये हो जाता कि स्प्रे नहीं करेंगे हम। स्प्रे करेंगे तो जितने भी इस फसल के ऊपर कीट आते हैं वो मांसाहारी कीट आते हैं, मांसाहारी सारे मर जाएंगे तो जो गुलाबी सुंडी है उसको कोई खाएगा ही नहीं, उसको कोई नहीं खाएगा तो नुकसान पहुंचाएगी। अगर पेस्टिसाइड का इस्तेमाल नहीं करेंगे तो मांसाहारी जितने भी मित्र कीट हैं वो उस पर रहेंगे, थोड़ी बहुत कोई गुलाबी सुंडी वहाँ बच भी जाएगी तो वो उसको खा जाएंगे। तो काफ़ी जानकारी इसमें हमने मेरे हिसाब से दे दी है, कुछ रह गया है तो कमेंट सेक्शन में आप पूछ सकते हैं। आशा करता हूँ कि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे। जय जवान जय किसान।